नमस्कार प्यारे विजार्दियों आपने पिछले वीडियो में देखा कि हमने नवे प्रेस्न तक प्रेस्न आपको हल करवाए थे उसके बाद में जो भी प्रेस्न है उनमें ये देखा कि ये आप पिछले प्रेस्न से समंधित कर देगा आसनी से हल कर सकते हैं उनी में एक 12 प्रास ने ऐसा है जो कि हम आप एक 16 प्रास ने जो आएगा उसके अंदर उसको combine करने की कोशिश करेंगे और व्याट पुरा का पुरा आपको उसमें समझ में आज़ेगा अब देखे उसके बाद में आपके 13 प्रास ने जो है इसके अंदर क्या करना है आपको left hand side से paper चलना है आपको right hand side यहनि आपको इसमें ऐसे परिवर्दम करने हैं जिससे कि आपको ये steps मिल जाए तो आप देख सकते हैं कि यदि हम एक आसान विदी यह होती है कि किसी भी present course सबसे पहले आप sign और course के रूप में यदि रूपांतरित कर देते हैं तो आप आसा सकते हैं share theta को हम लिखेंगे सबसे पहले one upon cos theta minus इसको हम cos theta यैसे वैसे लिखेंगे और इसके बाद में आप quad theta को लिख लेंगे cos theta बटे sin theta और plus में आप 10 theta को लिख लेंगे sin theta बटे cos theta अब इसको हम अपनी सामानी वीदियों से हल करेंगे या आपने अभी तत क्या किया कि share quad और 10 के जो भी sin और cos के formula हैं उनको हमने यहाँ पर apply कर दिया यानि हमने इसमें एक तो रखा cos theta जो बराबर होता है one upon sec theta या फिर sec theta बराबर होता है one upon cos theta यह अपलाई किया और एक हमने अपलाई किया tan theta बराबर one upon cos theta यानि कि इसका दूसरा formula ही भी आप 10 theta लिख सकते है sin theta बट cos theta बटे cos theta और इसके अनुशार लिखें तो आप cos theta बटे sin theta यानि यह आपको अच्छी तरह से याद होगे और यहार करने भी तो देखिए इसमें यहाँ पर आप सबसे पहले calcium लेंगे तो यहाँ आगया cos theta यानि यहाँ बटे में cos theta यहाँ बटे में 1 बानेंगे हम तो इध cos theta इधर 1 से गुणा होगा और यह होगया cos square theta यानि cos square theta जैसे LCM लेंगे तो बटे में 1 है एक को हम cos theta से गुणा करेंगे तब cos theta होगा तो यहाँ पर भी cos theta से गुणा होगयी होगया cos square theta यहाँ देख सकते हैं यह आपके LCM आगया इसमे sin theta into cos theta आप into के लिए इसमें बीच में खलका सा dot बना दें फिर इसमे cos theta इधर गुणा होगा यह होगया cos square theta और plus में sin theta इधर गुणा होगा यह होगया sin square theta यानि यहाँ भी हुने LCM लेकर हल कर लिया फिर आप देख सकते हैं जो आपके यह value है इसमें हम सरल करेंगे तो 1-cos square theta इसको हम लिख सकते हैं sin square theta जो कि आप हमने सरल समीका पढ़िया उसको भी अभी पढ़ेंगे और यह आपके होगया 1 upon sin theta into cos theta तो हमने सरल समीका कौन सी काम ली हमने काम लिया यह आपको sin square theta plus cos square theta equal to 1 जैसे हम इसमें cos square theta का पक्षान तम कर देगे तो sin square theta आजएगा आपके 1-cos square theta यानि आपको 1-cos square theta की value मिल भी sin square theta आ आप इसको अमाल कर सकते हैं जैसे sin square theta और sin theta यह cancel हो रहे हैं यहाँ बचे का आँस में प्येवल sin theta और बटे मागया cos theta into cos theta यहाँ पर बच रहा है अब इसको आप separate कर लेंगे यहाँ यह तो हम लिख लेंगे sin theta बटे cos theta क्योंकि आपकी जो उसेता हो क्या 10 theta तो हमने एक अलग कर लिया और गुणा में one upon cos theta यह cos theta में ऐसे एलग कर लिया क्योंकि यह आपको z theta मिल जाएगा तो आप इसको लिख लेंगे side button cos क्यों होजेगा यह होगा आपके 10 theta और into होजेगा आपके seg theta यह आपकी ओदी right hand side जो की सिध्ध हुआ इस प्रकार से आपको इसे सिध्ध करना ह next देखें आपके लिए यह प्राशन जो है वो अत्ति महत्रप्रोंड यानि ही यह आपके star वाला प्राशन है अब इसमें देखिए आपको किस तरह से 12 जो प्राशन आपको बताया था जिसमें power 4 थी और यहाँ पर power 6 तो आप इसे किस तरह से अपनी algebraic identity के according इसको डालेंगे यानि कैसे हम इस course में change करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पर power 6 है तो हम इसको cube में बददेंगे तो cube में बददने के लिए आप पहले left hand side में लिखेंगे और इसको हम दिख सकते है side square theta की power यहाँ पर cube आप देख सकते हैं यहाँ पर यह तो square है और यह cube है तो 2 into 3 के आपका 6 हो देगा यानि आप इसको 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 इस तरह से लिखेंगे और plus में आप लिखेंगे cos square theta और इसके power यहाँ पर cube तो यह यहाँ पर change हो गया क्योंकि आपके यह एक सरसमीका है वो पता रहों आपको aq plus bq वैसे आपने यह 9th class में पढ़ा है लेकिन देख लीजे यह होता आपके a plus b into a square minus ab plus b square तो इस तरह से आपको यह सरसमीका जो है वो इसमें apply करना है कैसे sin square theta और वो आपके a की जगे है और cos square theta और वो b की जगे तो यहांपर values put करते होते हैं तो देखिए a plus b यानि यह होज़ेगा आपके sin square theta plus cos square theta गुणा के अगर a square है तो यह होज़ेगा आपके sin square theta का square और minus में आपके sin square theta into cos square theta और विद प्लस के अंदर है आपके b square यहनि cos square theta का square यह हो गया cos square theta का square फिर आप यहांपर आइडेंटिटी जो पढ़ी है sin square theta plus cos square theta यह हमने पढ़ा है 1 तो इसको डाइरेक्टर में यहांपर put करते हैं 1 तो 1 into जो भी होगा वो आपको यहांपर मिलेगा तो यहांपर इसे हम लिख सकते हैं sin की बाद यहांपर sin square theta का square है और फिर minus sin square theta into cos square theta और फिर plus में cos square theta का holy square आप देख सकते हैं कि यह जो sin square theta का square है और यह cos square theta का यह आपने बाद में प्रस्ण में की ऐसी condition देखी है यहांपर यह यहांपर इस्टेब हो एक्स्टर आ रहा है इसको हम बाद में लिख लेते हैं इसके लिए देख सकते हैं कि यदि आपके पास में a plus b का holy square मिलेगे तो इसको हम क्या लिख सकते हैं a square plus 20 plus b square तो इसे हम change करके a square और b square जो के आप क्या होज सकता है यह आपके a square और यह आपके b square तो a square और b square को हम इसमें change कर लेंगे यानि a square plus b square equal क्या हो जाएगा a plus b का all square minus ये 2m इदर आएगा यानि minus में हो जाएगा 2ab अब इसको हम लिखते हैं यहां पर a square plus b square यानि कि इन दोना step की जगह है हम ये लिखेंगे तो a की value क्या है sin square theta ये हो गया sin square theta और plus में b की value क्या है sin square theta into b क्या है cos square theta अब ये की minus में एक step और है तो इसको हम लिखेंगे यान का लिखेंगे माइनस में sin square theta into cos square theta अब इसे change गरकें देखें ये यान पर sin square theta plus cos square theta क्या बना है ये भी आपको साइड में लिखना है sin square theta plus cos square theta equal to क्या होता है 1 तो ये सारी identity आपको इस तरह से साथ में कामल लेना है तो इसे हम लिख सकते है 1 तो 1 का square 1 होगा माइनस में ये 2 है और ये 1 है यानि ये step पूरे दोनों क्या है same है तो इसको हम लिख सकते है माइनस में 3 sin square theta into cos square theta और ये यान पर सिद्ध हो गया यानि ये आपको side मिल की कौन सी right hand side जो की इस प्रकार सिद्ध हो अब देखिए next person आप ऐसा ले रहे जो की आपके लिए interesting भी है और बापी useful भी यानि इसमें ऐसे step शम काम है लेने वाले जिनको आपको सरल करते समय स्रावधानी से हल करना होगा तो इसमें देख सकते हैं कि ये आपका left hand side ये आपका middle turn और ये आपका right hand side तो आप इसमें देख सकते हैं कि ये जो left hand side है इससे आपको ये सिद्ध करना है ये तो आपका है 17 अप्राश्न और जो left hand side है इससे आपको right hand side प्रोब करना है यह हैं आपका बीशमन प्रस्न यानि ये ए की साथ में दो प्रस्न हल हो रहे हैं यानि एप तीर और दो निसाने लग रहे हैं तो इसमें देख सकते हैं कि सबसे पहले जो लेप एंड साइड है इससे हम पी इस तरह से हल करें ताकि आसानी से हमें ये steps मिल जाएगे तो आप देख रहे हैं कि ये है 10 और cot की रूप में तो आपको सबसे पहले ये भी 10 और cot की फर्म है लेकिन इनको हल करने के लिए आप completely इनको क्या कहेंगे सभी को 10 में convert कर लेंगे तो देख सकते हैं 10 थीटा और बट्टे में ये हैं आपके 1 माइनस cot थीटा आपनी क्या पढ़ा 1 upon 10 थीटा plus cot थीटा अब हम लिखेंगे 1 upon 10 थीटा बट्टे माज़ेगा 1 minus 10 थीटा चलो अब इसको हम next हल करते हैं तो इकवल में क्या लिखेंगे यह जो इस्टे पे इसका हम क्या करेंगे बट्टे के अंदर आज़ेगे तो अंस में हम ऐसे ही लिखेंगे 10 थीटा बट्टे यहाँ पर आज़ेगे 10 थीटा और 10 थीटा वो 1 से multiply होगा यह हो गया आपके 10 थीटा और minus मागया 1 तो हम क्या लिख सकते हैं बट्टे हम एक लिखेंगे तो 1 है वो तो 1 से गुणा होगा और 10 थीटा इससे गुणा होगा यानि यह आज़ेगा आज़ेगा आपन 10 थीटा इंटू 1 minus 10 थीटा next लेखें आपके 10 थीटा वो इसससे गुणा होज़ेगा क्यानि इसके बट्टे हम थीटा है फिर देखें, प्लस में आपको मिद रहा है 1 upon 10 थीटा इंटू 1 minus 10 थीटा आप देखें आपको क्या गरना है याह दोनों के जो आपके हर है यहनिक जो denominator है इनका आपको LCM लेना है तो LCM क्या जाएगा यहांपर LCM मिल जाएगा यह यहांपर step पूरा का पूरा आपको नजर दो आ रहा है यह यहांपर गुणा में लेकिन इनके चिन्य विप्रीत है तो यह 10 theta minus 1 है तो क्या नजर इसको भी 10 theta minus 1 बना रहा है इसके लिए क्या गरते हैं सबसे पहले यह plus है इसका हम minus बनाएगे और एक बार यह step कम गर देते हैं तो आपके यह लिखेंगे से हम 10 square theta बटेम लिखेंगे 10 theta minus 1 अब देखें आपके लिए plus जो है यह बज़ेगा यहाँ पर minus क्या हुआ क्या हुआ क्योंकि यहां से हमने minus common लिया minus common लिया यह अपिर आंस और हर को minus से गुणा किया तो जैसे यहां से गुणा करेंगे तो plus की जगे हो गया minus और अकोच एसी माइनास से गुंणा करेंगे, यह माइनस 1 प्लस 10 थयदा, यानि यह बनोंगे हैं, 10 थयदा माइनस 1, तो यहां लिखेंगे, 10 थयदा इनटू, 10 थयदा माइनस 1, तो यह इस्टेप आप ऐसे लिख सकते हो, अब हम आसा नीक है इसमें LGM ले सकते हैं, यह दोनो एक बार आएगा और यह एक्स्ट्रा एख यह यहनि 2 ठीटाइंटू ठीटा-1 आपके क्या जाएगा अचेव तो लिखें तन ठीटा इंटू 10 ठीटा-1 आब देखें इस साइड में 10 ठीटा-1 तो आए रहा है साथ में 10 θ और गुणा में होना चाहिए तो अंसर हरकों गुणा करेंगे तो 10 θ इंटू 10 इस्वाइड देटा क्या हो जाएगा 10 3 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 4 3 4 4 3 3 4 4 5 4 Q मान लेके तो आप लिख सकते हैं A Q माइनस B Q यह आपके होज़ेगा A माइनस B इंटू A स्कार प्लस AB प्लस B स्कार इसके साथ ही आप यह सरद समीक आप याल तर लें A Q प्लस B क्यूब जो होता आपके A प्लस B इंटू A स्कार माइनस AB प्लस B इसको है याप पर प्रिवर्तन क्या है माइनस यह आप यह प्लस आ रहा है यह माइनस यह प्लस और यह प्लस यह आपको याद करना होगा कि A-B आ रहा तो यह भी A-B, A-B आ रहा तो यह भी A-B याणि Q प्लस आ रहा है आपको यह बागी के सरद प्लस में रखने और इसमें B जोला क्या हैगा माइनस आप देखिए आप इस सूतर को इसमें अप्लाई करेंगे तो सारे मादर देते हैं A का माण है 10 theta तो लिखेंगे हम 10 theta-1 और फिर आजएगा A square यानि 10 square theta और फिर आपका प्लस में A इंटू B तो 10 theta इंटू A यानि यह आगे 10 theta और प्लस में B square यानि 1 का square बट्टेम आपको सेम रिखना है 10 theta इंटू 10 theta-1 अब यह 10 theta-1 दोनो अंस्वल हर में cancel होए तो ये आपकी cancel होने पर क्या बज़ रहा है? 10 square theta plus 10 theta plus 1 अपन 10 theta इनको हम separate गळ लेते हैं तो ये होज़ेगा 10 square theta बटे माज़ेगा 10 theta और फिर प्लस में 10 theta और इसके बटे में भी आएगा 10 theta 10 theta बटे 10 theta प्लस तो 1 upon भी आज़ेगा 10 theta ये होगया 1 upon 10 theta अब इनको हम 6 अगर लेते हैं तो 10 square theta upon 10 theta ये तो होगया 10 theta और 10 theta पर टे 10 theta ये आपका 5 solar दोनो चैसल होगया 1 होगया और 1 upon 10 theta क्या होता है? 4 theta यहाँ पर आपके और से पर क्या है 4 theta प्लस आगया 4 theta अब इन steps को अपनी आवसेक्ता के अनुशार थोड़ा rearrange कर लेते हैं यानि ये होज़ाएगा आपके 10 theta बात में लिख लेते हैं 1 पहेले लिखेंगे तो 1 plus 10 theta plus quarter theta ये आपकी side आगे इसमें right hand side यानि हमने यापर तो लिखाये 17 present के आपको right hand side मिल गएगी ये आपका इती सिदम अब देखिए आपने ये विदी जो पूरी देखिए इसमें क्या देखा कि हमने 17 present में लास्ट में अन्तक्षित कर लिया अब इस step की side यानि यहाँ तक आपको पूरा करना है बीश्में में आपके जो बीश्में पूरा ये शिएम करना है और इसके बाद Mij ago है अर्य आप देखिए आपके जो बीश्मा पोरी सना है उसमें आपको इसके equal हे शिदक शिदक करना है तो हमने 17 में यहां से ये तो शिदद गर दिया तो आप यहां से यहां पहुंशने के लिए बार में यदि जैपुर पहुंच गये, तो क्योंने वापस शाठकर आप दिली जाओगे या पिर जैपुर से आगे शिदा दिली, यानि कहने गारते हैं जोदपुर से जैपुर गये और जैपुर से दिली गये, तो आपको जोदपुर से जैपुर आज चुके हैं और आपको जैपुर से कहा जाना है दिली, चलो दिली पहुंचने हैं पसिस करते हैं, यानि जो लेट हेंड साइड है, तेन थिटा बटे 1 माइनस कोड थिटा प्लस कोड थिटा बटे 1 माइनस तेन थिटा, इसके इक्वल, क्वेस्टन जो 17 है, वो आपको बुरा गरना है, और लास्ट मे आपको step मिलेगा, यानि ये पुरा इसी तरह से सित करते हैं चलना है, आपको मिलेगा 1 प्लस 10 थिटा प्लस कोड थिटा, अब इसको लेका चलना है, और आपको यहां पहुंचना है, कैसे, 10 और कोड के, square में तो आपको रिलेस्टन है किसे, सेक और कोशेट से, लेकिन आपक तो sin और कोश में बदलेंगे, तब आप इनको आसन से चैंज गर सकते हैं, यानि इनको अंपर sin कोश की फ़र में लिख लेते हैं, तो यह ओगा 1 प्लस sin थिटा पटे कोश थिटा, प्लस कोश थिटा पटे sin थिटा, अब यहां पर इसका LCM लेकिते हैं, तो यह आगा आपको cos theta into sin theta अब यह आपके cos theta sin theta दोनों का गुणा 1 से होगा यानि 1 into cos theta into sin theta प्लस यहां cos theta है पहले से sin theta से गुणा करना तो sin theta यहां भी गुणा होगा यानि sin square theta प्लस यहां sin theta है आपको जाइए sin theta into cos theta तो cos theta से गुणा करेंगे तो इसे भी हम cos theta से बुणा करेंगे, यह होगा cos square theta, अब देखिए, next आपको, यहाँ पर sin square theta plus cos square theta, यह तो बन जाएगा 1, यानि यह आगया पहले ही, cos theta into sin theta plus 1, इसकी value आगी, और बट्टे मा आगे रहा है आपके cos theta into sin theta, अब देखें, यह आपके a plus b upon c की तरह है, तो आप इस cos theta into sin theta plus 1 upon cos theta into sin theta, तो यह आपके दोनों cancel हो रहे हैं, और इसकी जगे आजएगा 1 और plus में, अब इनको separate कर लेते हैं, यह होगा 1 upon cos, 1 upon cos हो रहा है आपके sin theta, और यह होगा 1 upon sin, यह हो जाएगा आपके cos theta, तो इस तरह से यह आपको कौन से side मिल भी, यह मिल गई right hand side, यानि यह भी आपके आसानी से इस तरह से हल हो गया, तो आप इसको कैसे याद रखेंगे, कि आप सत्वे प्राष्ण के अनुसर यहां तक पहुंच रखते हैं, और इसके आगे sin theta, आप साइन को इसके रूप में change करके 20 में तक पहुंच रखते हैं, यह आ